उडीशा मिलिट्स मिशन कर रहा है जिन्दगिया रोशन जब कोई शक्स किसी काम को पूरी शिद्द, लगन और इमानदारी से करता है, तो उसकी एक अलग पहचान बन जाती है ऐसी ही पहचान मिली है मयूर भंज जिले के सिंगारपुर गाउं की रहने वाली सुबासा मोहनता को सुबासा मोहनता आज उडीशा में मिलिट्स के प्रमोशन के लिए एक ब्रैंड अम्बेज़डर की तरहा है और लोग उन्हें प्यार से मांडिया मा कहकर बुलाते हैं सुबासा जी ने क्रेफटा की मदद से अपनी एक एकड़ बंजर भूमी में मिलिट्स की खेती की और आठ क्विंटल मंडिया उपज प्राप्त की उडीशा मिलिट्स मिशन द्वारा शुरू की गई मंडिया के पोशन मूरले पर जागरूपता पैदा करने की गतिविधियों के परिणाम सोरूप स्थानिय बाजारों में मांग बढ़ी और सुबासा जी को 40 रुपए प्रते किलोग्राम की दर से 5 क्विंटल बाजार में बेचने में मदद मिली बाकी मांडिया की फसल को उन्होंने अपने परिवार के खाने के लिए रख लिया और अपने रिष्टेदारों के बीच बाट दिया 2021 में सुबासा जी ने आठ एकड भूमी को पट्टे पर लेकर जुआर और कोडों की खेती की अब आपको लगभग 60 कुंटल मिलेट्स पैदा होने की उमीद है तेनू मांडियाटा मोते सार एते लोखमी भोलिया जोना परुची सुबासा जी ने मुर्गी पालं के माध्यम से अपनी इंकम का एक और रास्ता खोजा है आप खेती के लिए पाल्टरी के माध्यम से खाद भी खुद ही तयार करती है साथ ही नियमित रूप से क्रिशी अधिकारी से जानकारी और सहयता भी लेती है सुबासा जी ने क्रिशी विज्ञान प्रैक्टिसेज, जैव इनपुट तयारी, मुल्य वर्धन और नुस्खा तयार करने का भी प्रशिक्षण प्राप्त किया है जिसके कारण कई किसान इन से सीखते हैं यही वज़ा है कि सुबासा जी जिले के अन्य मिलेट्स किसानों के लिए एक प्रेरनास्रोत है उनके समरपान, द्रह संकल्प और कड़ी महनत के कारण उन्हें जिले भर में मांडिया मा के नाम से जाना जाता है आज सुबासा जी के पास अपना ट्रैक्टर है जिसे वो गाउं में खेती के लिए किराय पड़ देती हैं ट्रैक्टर की आई से वो परिवार के साथ खुशहाल सिंदकी बिता रही है आसपास के इलाकों से भी लोग उनके यहां आकर मिलेट्स खरीदते हैं सुबासा जी अपने परिवार के लिए भोचन भी मिलेट्स से ही तयार करती हैं सुबासा जी को उर्णीशा में मिलेट्स को बढ़ावा देने के उनके द्रह संकल्प के लिए विभिन्न पुरसकारों से सम्मानित की आ गया है आज सुबासा जी राज्यम में महिला सशक्ति करण का एक शानदार उदाहरण है और अपने आसपास के इलाके की महिलाओं के लिए एक प्रेरना स्रोथ